दोस्तों आकिरकार जिस चीश की आशंका जताई जा रही थी अव्वे होना सुरू हो चुका है बता दे कि इरान इसराइल के खिलाफ युद में खुल कर सामने आने को तयार हो चुका है और इसके तहत वे दुनिया में इसलामिक देशों की आगवाई के लिए भी तयार है इस वक्त की सबसे बड़ी खबर ये निकल कर सामने आ रही है कि इरान ने सभी मुस्लिम देशों की एक अरजेंट मिटिंग को बुलाने की डिमांड की है जो OIC के तहत हो सकता है अगर ये कदम उठाया गया तो इसमें इरान इसराइल की खिलाफ एक्शन लेने की बात करेगा OIC मुस्लिम देशों का फ्लैक्सिब संगठन है जिसमें 57 देश से एक साथ मिलकर साजेदारी करते हैं ये संगठन दुनिया भर में काफी ताकत और प्रभाव रखता है ऐसे में अगर इरान के भड़कावे में आकर OIC ने इसराइल की खिलाफ कोई बड़ा कदम उठा लिया तो इससे देखते ही देखते युदपूरे मिडल एश्ट में फैल सकता है पहले ही ये रिपोर्ट कंफर्म हो चुकी है कि हमले के लिए हमास को इरान और अफगानिस्तान की तरफ से मदद मिले थी जिसमें इरान ने हमास को हर साल 100 मिलियन डॉलर की मदद की और सायद योजना बनाने में भी मदद की थी इसके लावा अफगानिस्तान में तालिबान की तरफ से हमास को कई अमेरिकी M4 राइफल सप्लाई की गई जिसका इस्तिमाल करके हमास के आतंगवादियों ने सैकडो यहोदियों की जान ले ली वैसे तो यह अमेरिका का भी एक काफी बड़ा फेलियर है लेकिन यहाँ पर हम भी उस एंगल की तरफ जादा नहीं जाएंगे क्योंकि इरान और हमास की बीच में लेबनान पहले ही कूच चुका है हिजबुल्ला द्वारा उठाए गए एक्शन के बाद इस्राइल की वायूसेना लेबनान पर हमले कर रही है ऐसे में अब इरान का खुल कर मुस्लिम दे उनियन ने हमास द्वारा इसराइल पर किये गए हमले के बाद फिलिस्तीन को लगभग 800 मिलियन डॉलर की विकास सहायता देने से मना कर दिया था आब इलको सही सुन रहे हैं ये डवलप्मेंट फंड यूरोपियन उनियन फिलिस्तीन को देता है ताकि ग्राउन लेवल पर विकास कारे किया जा सके लेकिन हमास के हमले के बाद इन्हें पूरी तरह से फ्रीज कर दिया गया था लेकिन पता नहीं क्या हुआ कि सिर्फ कुछी घंटों बाद इरोपियन उनियन अपने बयान से पीछे हड़ गया और उन्होंने कहा कि वे फिलिस्तीन को दी जाने वाली सहायता राशी रोक नहीं रहे बलकि रिव्यू करने वाले हैं कि वे जो भी डॉलर फिलिस्तीन को देंगे उसका इस्तिमास सीधे या फिर इंडारेक्ली हमास की फंडिंग में ना किया जा सके और इस्राइल की खिलाफ युद में इससे कोई बेनिफिट ना हो क्योंकि अग अपने भरोसे मन साथ ही इसराइल की मदद के लिए अमेरिका खुल कर सामने आता दिखाई दे रहा है पहले ही अमेरिका ने अपने सबसे एडवांस एरक्राफ केरियर को भूमध्य सागर में सक्तिशाली हत्यारों के साथ तैनात कर दिया है ताकि अगर किसी भी हालत में पावर का अंदाजा हो जाए जिससे इस बात के उमीद काफी कम हो गई है कि कोई दूसरा देश इसराइल पर हमला करेगा लेकिन अमेरिका यही पर नहीं रुक रहा बलकि अमेरिका ने रविवार को बन दरवाजे के पीछे संयूक्त राष्ट सुरक्षा परिशत की एक अर 15 में से कईदेश व्यक्तिगत तोर पर इसराइल का समर्थन कर चुके हैं दोस्तो इसराइल इस वक्त एक काफी बड़े युद की तयारी में है और रूस की तरह बिल्कुल भी स्टैप्स नहीं उठा रहा जहां एक तरफ रूस ने युकरेन पर हमला करते समय सोचा था कि य युद काफी आसान होगा और वे सिर्फ दो से तीन हफ्तों के अंदर ही अपने अब्जेक्टिव हासिल कर लेगा वहीं पर दूसरी तरफ इसराइल की डिफेंस फोर्स कई महिनों तक चल सकने वाले एक लंबे युद की तयारी में जुट चुकी है जिसके लिए इसराइली जादा हमास के आतंगवादियों को मार गिराया है और इसराइल में जो आतंगवादी घुसे थे उनका पूरी तरह से सफाया करके अपने हिस्से पर कंट्रोल वापस से हासिल कर लिया है इसके लावा इसराइल की नौसेना भी गाजा पट्टी के कोश्टल इलाकों पर हमला करना सुरू कर चुकी है साथी इसराइल ने ये बात भी खुल कर कही है कि अगर फिलिस्तीन की लोग जा सकते हैं तो उन्हें गाजा पट्टी छोड़ कर इजिप्ट चले जाना चाहिए कुल मिला कर समझने की कोशिश करें तो इस वक्त पूरी दुनिया से इसराइल को समर् हो सकता है या फिर नहीं अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में लिखकर जरू बताइएगा साथ हमारी आने वाली डेली ऐसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बैल नोटिफिकेशन अवश्य दबाले जिसे हमारी आने वाली डेली ऐसी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंसके फिर मिलेंगे ऐसी एक नई वीडियो के साथ धन्यवाद जैहिन